अगर उच्चारण में कुछ गल्टी हो मैं अपने विएई के साथियों से माफी जुरूर माँगूंगा और जिने समझ नहीं आया कि मैंने क्या कहा है उन्हें मैं इसका अर्थ भी समझा रहा हूँ जो मैंने अर्बी में कहा उसका अर्थ है भारत और विएई वक्त की कलम से दुनिया की किताब पर एक बहतर भाग्य का हिसाब लिख रहे हैं भारत और विएई की दोस्ती अमारी साजा दौलत है हकीकत में हम अच्छे भविश्य की बहतरीन शुरुआत कर रहे हैं अब आप सोचिए कलम किताब दुनिया हिसाब जमीन ये हिंदुस्तान में कितनी सहज साथ से बोले जाने वाले शब्द है और ये शब्द वहां कैसे पहुंचे है यहां गल्फ के इस छेत्र से हम दोनों देशों का नाता सेक्डो हजारों वर्ष का और भारत की कामना है ये ऐसे ही दिनों दिन और मजबूत होता रहे है साथ क्यों मुझे बताया गया कि यहां स्टेडियम में इस वक्त सेक्डो की संक्या में स्टूडन्स भी आये हैं आज ये ही में मोजूद भारतिय स्कुलों में ऐसे सवाल लाग से अधिक स्टूडन्स पढ़ रहे हैं ये युवा साथी भारत वेई की समरुद्धि के सार्थी बनने जा रहे हैं प्रजर हीज हाइनेश शेख मोहमद बिन जायत के सपोर्ट से पिछले मैने ही आईटी देली के अबुधाभी केंपस बैंक मास्टर्स को शुरू हुआ है गुबई में दया सेंट्रल बॉर्ड अब सेकेंडर एजुकेशन CBHC का ओफिस भी जल्द ही खुलने वाला है मुझे विश्वास है कि यह संस्तान यहां भारतिय कम्यूनिटी को बेस्ट एजुकेशन देने में और मदद करेंगे साथियों आज एक एक भारतिय का लक्ष 2047 तक भारत को विख्सीत राष्ट बनाने का है दुनिया का वो देश जिसकी अर्थववस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है वो देश कौन सा है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो स्मार्ट फॉन डेटा कंजूम करने में नमबर वन है दुनिया का वो देश कौन सा है जो ग्लोबाल फिंटेक एडॉप्शन रेट में नमबर वन है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहां सबसे जादा मिल्क प्रोड़क्शन होता है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहां इंटरनेट यूजर्स के मामले में नमबर दो पर है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाईल मनुफेक्टरर है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जहाँ दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम है हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जो अपने पहले ही प्रयास में मंगल तक पहुँच गया हमारा भारत दुनिया का वो देश कौन सा है जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना चंडा गाड़ दिया है हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जो एक बार में 100-100 सेटलाइट बेजने का रेकॉर्ड बना रहा है हमारा भारत दुनिया का वो कौन सा देश है जिसने अपने दम पर 5G टेक्नोलोजी विक्सित करके सबसे तेज रोल आउट किया है हमारा भारत साथियों भारत की उपलब्दी हाई भारतिये की उपलब्दी है फिर देख्सान में भारत दुनिया की क्यारवे नंबर की एकोनोमी से पाँचवे नंबर की एकोनोमी बन गया है और आप जानते हैं मुझे हर भारतिये के सामर्द पर कितना जादा भरोसा है इसी भरोसे के दम पर मुझे ने एक गारंटी भी दी है मुझे के गारंटी आप जानते हैं मुझे ने अपने थीसरे टम में मुझे ने एक जानते हैं मुझे ने एक आप जानते हैं से तम में खारत को तीसरे नंबर की एकानमी बनाने की गारंटी दिया है और मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी हमारी सरकार लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए उनकी परेशानिया कम करने के लिए लगातार काम कर रही हमने चार करोर चे जानदा परिवारों को पक्का घर बना कर दिया है हमने दस करोर से जानदा परिवारों को नल से जलका कनेक्शन दिया हमने पचास करोर से जानदा लोगों को बैंकिंग सिस्टेम से जोड़ा है हमने पचास करोर से जानदा लोगों को पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविदा दी है गाँ दिहाद के लोगों को इलाज में दिक्कत ना हो इसके लिए हमने देड़ लाख से जानदा आईश्मान आरो के मंदिर बनवाए है साथियों आप मैंसे जो लोग पीते दिनों भारत गए वो जानते हैं कि आज भारत में कितनी तेजी से बढ़लाव आ रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक आधुनिक एकस्प्रेस बे बना रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक नए एरपोर्ट बनवा रहा झाज भा झाज वो जो झाज़कर दो टाज़कर झाज़कर थाज़कर नए एकस्पवूर्ट को जड़कर दो झाज़कर भीत प्रत रहा है